हमारी चैनल GYAN vishesh को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाइए।
दोस्तों, प्रकृति की खोज को आगे बढ़ाते हुए आज हम एक बेहतरीन जड़ी बूटी की बात करेंगे जिसका नाम है सेहुड़, जिसे ज़्यादातर थूहर, सेहुड़, डंडा थूहर, मुठिया सीज और सौज के नाम से जाना जाता है। संस्कृत विद्वानों ने इसे सिंहतुंड, वज्री, वज्रद्रुम, सुधा आदि नामों से संबोधित किया है। आम भाषा में इसे डंडा थूहर भी कहा जाता है। इसका वानस्पतिक नाम यूफोरबिया नेरिफोलिया है और अंग्रेजी नाम इंडियन स्पर्ज ट्री है। थूहर पूरे विश्व भर में पाया जाता है। ये लगभग दो से चार मीटर तक ऊंचा होता है। ये मांसल होता है। इस पर छोटे छोटे अनेक कांटे होते हैं। ये ज़्यादातर जंगलों में, पहाड़ियों में और रेगिस्तान में भी आसानी से आपको देखने को मिल जाएगा। इसके किसी भी अंग को तोड़ने पर इसमें से दूध निकलता है। थूहर को जहरीला पौधा माना जाता है, लेकिन ये औषधीय गुणों से भी भरपूर होता है। दोस्तों, थूहर कई प्रकार के औषधीय गुणों से भरपूर होता है। इसका स्वभाव रेचक होता है। ये अग्नि को बढ़ाता है, चरपरा होता है, पचने में थोड़ा भारी और शूल का नाश करता है, यानी पेट के दर्द को दूर करता है। ये पाचन शक्ति को मजबूत बनाता है, पेट में गैस हो, अपारा हो, दूर कर देता है। इसके अतिरिक्त ये चर्म रोगों की सबसे रामबाण ausadhi है। ये कुष्ठ मिटाता है और सभी प्रकार के चर्म रोगों को दूर करता है। ये बवासीर में भी उपयोगी होता है। ये शरीर की किसी भी प्रकार के सूजन को दूर करता है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि थूहर का उपयोग औषध कार्य में किस प्रकार से हम कर सकते हैं। कान में दर्द होने पर सेहुड़ का उपयोग किया जाता है, चाहे किसी भी प्रकार का दर्द क्यों न हो। सेहुड़ के पके हुए पीले पत्तों को थोड़ा सा आग पर गर्म करके निचोड़ कर रस निकाल ले और एक से दो बूंद कान में डाले। इस प्रयोग से कान का दर्द ठीक हो जाता है। हिलते हुए दांत को निकालना हो तो सेहुड़ का दूध का प्रयोग करें। सेहुड़ का दूध लेकर हिलते हुए दांत के आसपास में थोड़ा सा मले, दांत बहुत जल्दी ही निकल जाता है। ध्यान रहे, दूसरे दांत पर ये दूध नहीं लगना चाहिए। यही नहीं दोस्तों, थूहर के मूल को मुख में रखने से दांत के कीड़े नष्ट हो जाते हैं। दोस्तों, सेहुड़ त्वचा रोगों की सबसे बढ़िया और रामबाण जड़ी बूटी है।
पुराने से पुराना त्वचा का रोग सेहुड़ के प्रयोग से दूर हो जाता है, चाहे दाद खाज खुजली हो या कंडू हो या फंगल इन्फेक्शन। सेहुड़ के पत्तों को निचोड़कर इसका रस निकाले और इसके साथ थोड़ा सा सरसों का तेल मिलाकर प्रभावित स्थान पर लगाए। कुछ दिनों तक लगातार ये प्रयोग करने से त्वचा के रोग नष्ट हो जाते हैं और दोबारा नहीं होते। दोस्तों, ये प्रयोग सोरायसिस को दूर कर देता है। त्वचा रोगों को दूर करने के लिए thuhar के दूध से एक तेल का निर्माण किया जाता है। ये इस प्रकार बनता है। thuhar के डंडों को कूट कर इसका रस निकाले लगभग दो लीटर। अब इस रस को छान कर लोहे की कढ़ाई में लगभग 250 ग्राम सरसों के तेल के साथ मिलाकर धीमी आंच पर पकाए। पकते पकते जब सारा रस चल जाए और तेल मात्र ही शेष रहे तब ठंडा होने के बाद छान कर एक बोतल में भरकर रख ले। इस तेल को रोजाना लगाते रहने से भयानक से भयानक और पुराने से पुराना त्वचा रोग, चाहे सोरायसिस हो या किसी भी प्रकार का फंगल इन्फेक्शन, नष्ट हो जाता है। thuhar के पत्तों के साथ आंख, करंज और चमेली के पत्तों को मिलाकर गौमूत्र के साथ पीसकर एक लेप बनाए और इस लेप को प्रभावित स्थान पर लगाने से सड़े हुए घाव, बवासीर और न भरने वाले घाव ठीक हो जाते हैं। जिन लोगों के सिर में गंज आ गए हो यानी सिर से बाल झड़ गए हो, ऐसे लोगों को thuhar का थोड़ा सा दूध लेकर साथ में थोड़ा सा सरसों का तेल मिलाए और गंज वाले स्थान पर रोजाना मालिश करें। कुछ ही दिनों में नए बाल आने शुरू हो जाएंगे। दोस्तों, thuhar खांसी को भी दूर करता है। खांसी की समस्या होने पर thuhar के पत्तों को आग पर गर्म करके मचल कर थोड़ा सा रस निकाले और इसके साथ थोड़ा सा नमक मिलाकर पिलाए। कुछ ही समय में खांसी में आराम हो जाएगा। दोस्तों, जिन लोगों को फोड़ा हो गया हो और ये पकता न हो तो thuhar के पत्तों को गर्म करके उस स्थान पर लगाते रहे। कुछ ही दिनों में ये फोड़ा बैठ जाएगा या तो पक जाएगा। इसके अलावा त्वचा पर होने वाले फोड़े फुंसी और मस्से को दूर करने के लिए इसका दूध रोजाना लगाए। इस प्रयोग को करने से फोड़े फुंसी और मस्से नष्ट होते हैं। दोस्तों, thuhar के दूध का आंतरिक प्रयोग से बचे क्योंकि ये बहुत ही दस्तावर होता है। अगर इसका प्रयोग करना हो तो किसी चिकित्सक की सलाह के अनुसार ही इसका प्रयोग करें।